WordPress theme को कस्टमाइज़ करने से संबंधित फिर से एक नया वीडियो है, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं साइट का कंटेंट कलर एंड साइट का बैकग्राउंड कलर कैसे चेंज कर सकते हैं या एडिट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम साइट को ओपन करते हैं, हमारे ये ब्लॉग है। अब यहाँ पर जो कंटेंट डला है इसका बैकग्राउंड कलर क्या होना चाहिए वो हम सेट कर सकते हैं एंड यहाँ पर पूरी साइट का बैकग्राउंड कलर क्या होना चाहिए वो भी हम चेंज कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर पूरी साइट का बैकग्राउंड कलर है एंड यहाँ पर कंटेंट कलर है, दोनों को ही हम चेंज करके आपको बताएंगे, एडिट करके बताएंगे। तो जानने के लिए इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं basiccomputerhindi. तो दोस्तों बैकग्राउंड कलर या कंटेंट का बैकग्राउंड कलर चेंज करने के लिए हम सबसे पहले WordPress के अंदर जाएंगे एंड यहाँ पर अपीयरेंस एंड यहाँ पर थीम मिलेगा ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर कस्टमाइज का बटन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आपको ग्लोबल मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ग्लोबल पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कलर मिलेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। नीचे आएंगे, आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, site background colour and content background colour. तो दोस्तों साइट बैकग्राउंड कलर क्या होगा, जो आपकी पूरी साइट का जो बैकग्राउंड है वो उसको हम साइट बैकग्राउंड कलर बोलेंगे। और कंटेंट कलर क्या होगा, जहाँ जहाँ कंटेंट लिखा हो वो कंटेंट कलर बोला जाएगा। ठीक है, ये बिटगेट भी आ जाएंगे इंक्लूड में एंड यहाँ पर कंटेंट लिखा है, पैराग्राफ लिखा है, वो भी आ जाएंगे। एंड स्विच पर फिर से क्लिक करते हैं। तो आप साइड बैकग्राउंड कलर क्या रखना चाह रहे हैं, तो मुझे रखना है साइड बैकग्राउंड कलर येलो। ठीक है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा एंड क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर, अ, तीन ऑप्शन आ रहे हैं, कलर, ग्रेडियंट एंड इमेजेस। ठीक है, अगर आपको कलर रखना है तो कलर आप रख सकते हैं, जैसे कि मुझे रखना है, मैंने बताया आपको येलो। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर कलर हो चुका है, है ना। एंड दोस्तों आप चाह रहे हैं कि यहाँ पर ग्रेडियंट होना चाहिए तो सिंपल से फिर से आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर ग्रेडियंट, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आप ग्रेडियंट रख सकते हैं और अपने हिसाब से जो भी कलर बनाना है वो आप रख सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए दो कलर का आप मिक्स कर सकते हैं, है ना। जैसे कि मुझे दो कलर चाहिए, यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे, मुझे चाहिए यहाँ पर येलो और फिर चाहिए मुझे यहाँ पर, अ, रेड। ये देखिए दो कलर बन चुके, ठीक है। एंड यहाँ पर देखिए जो इंस्टाग्राम का जो कलर होता है वो इस तरीके से बन चुका है। ये देखिए कितना शानदार लग रहा है, है ना। तो यहाँ से आप दोनों कलर ले सकते हैं जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है। ग्रेडियंट कलर, अ, यहाँ पर यूज़ करने के बाद एक और कलर मिलता है आपको, कंटेंट बैकग्राउंड कलर। तो सिंपल से इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आप कंटेंट कलर क्या रखना चाहे वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। मेरे हिसाब से आप इसको ग्रे रखें तो बेस्ट रहेगा, ठीक है, इतना रखेंगे तो ठीक। एंड यहाँ पर आप पब्लिश करेंगे, पब्लिश पर क्लिक करने के बाद अब रिफ्रेश करेंगे तो देखिए आपका कलर चेंज हो जाएगा बैकग्राउंड का, ये देखिए, है ना। तो इस तरह से हम यहाँ पर कंटेंट और बैकग्राउंड दोनों ही कलर चेंज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर इमेजेस लगानी है वो भी आप कर सकते हैं। तो सिंपल सा फिर से हम कलर जाएंगे, कलर में एंड यहाँ पर इमेजेस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको हाई डेफिनेशन की इमेजेस चाहिए। इमेजेस जितनी क्लियर होगी बैकग्राउंड में उतनी अच्छी से सेट होगी। साइड सिलेक्ट बैकग्राउंड पर क्लिक करते हैं, यहाँ से हम इमेजेस अपलोड करते हैं एंड यहाँ से हम अपलोड कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपका बैकग्राउंड में ये इमेजेस आ चुका है ना। तो यहाँ से आप थीम के अंदर बैकग्राउंड में इमेजेस भी ऐड कर सकते हैं एंड यहाँ पर पब्लिश करेंगे। पब्लिश करने के बाद ये एक्टिव हो जाएगी आपके थीम के अंदर, देखिए ना। तो ऐसे ही आप इसके अंदर भी कर सकते हैं, जैसे कि कंटेंट बैकग्राउंड में यहाँ पर मिलेगा आपको इमेजेस, यहाँ से इमेजेस डाल सकते हैं। तो इस तरह से हम ASTRA THEME के अंदर साइट बैकग्राउंड और साइट का कंटेंट बैकग्राउंड दोनों में कलर डाल सकते हैं, ग्रेडियंट कर सकते हैं यानी कि मिक्स कलर डाल सकते हैं और इमेजेस भी ऐड कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा दोस्तों। इसी तरह की और हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Okay friend, thanks and bye bye.